हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। हाल ही में किस संस्था या संगठन ने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन आउटलुक यानी इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 जारी किया? ऑप्शन थे संयुक्त राष्ट्र, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, विश्व बैंक या फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन बी, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन। चलिए अब इसका विश्लेषण देख लेते हैं। हाल ही में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी OECD ने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन आउटलुक यानी इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 जारी किया। ये आउटलुक जलवायु परिवर्तन विस्थापन के प्रति नीतिगत प्रतिक्रियाओं में विकास पर प्रकाश डालता है। ये OECD का एक वार्षिक प्रकाशन है जो अपने देशों में प्रवासन आंदोलनों और नीतियों में हालिया विकास का विश्लेषण करता है। भारत में वर्ष 2021 और 2022 में OECD देशों में सबसे अधिक प्रवासन प्रवाह देखा गया। आपको बता दें कि आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी OECD लोकतंत्र और बाजार अर्थव्यवस्था के लिए प्रतिबद्ध 38 देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसके सदस्य आमतौर पर लोकतांत्रिक देश हैं जो मुक्त बाजार अर्थव्यवस्थाओं का समर्थन करते हैं। इसकी स्थापना 14 दिसंबर 1960 को 18 यूरोपीय देशों, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा द्वारा की गई थी। इसका पूर्ववर्ती यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन यानी OEEC था, जिसका गठन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद किया गया था। OEEC को OECD में बदलने वाले कन्वेंशन पर 14 दिसंबर 1960 को पेरिस के चेटो डे ला म्यूएट में हस्ताक्षर किए गए और 30 सितंबर 1961 को ये लागू हुआ। चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। लघु बचत योजना या साधन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, इन योजनाओं पर ब्याज दरें तिमाही आधार पर बदलती रहती हैं। और दूसरा कथन, इनका प्रबंधन केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में भारत सरकार ने अधिकांश लघु बचत योजनाओं के लिए दी जाने वाली ब्याज दरें बढ़ा दी हैं। आपको बता दें कि लघु बचत योजना या साधन केंद्र सरकार द्वारा प्रबंधित बचत उपकरणों का एक सेट है, इसलिए कथन दो सही है। इसका उद्देश्य नागरिकों को उनकी उम्र की परवाह किए बिना नियमित रूप से बचत करने के लिए प्रोत्साहित करना है। छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दरें तिमाही आधार पर बदलती रहती हैं, इसलिए कथन एक भी सही है। विभिन्न लघु बचत योजनाओं के तहत प्राप्त सभी जमा राशियां राष्ट्रीय लघु बचत कोष में जमा की जाती हैं। इस कोष में पैसा केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न योजनाओं के लिए जारी किया जाता है। इस प्रकार विकल्प सी सही उत्तर है। चलिए अगला सवाल, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 142 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये सर्वोच्च न्यायालय को विवेकाधीन शक्ति प्रदान करता है। और दूसरा कथन, इसका इस्तेमाल बाबरी मस्जिद मामले में किया गया था। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 142 के तहत अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए एक व्यक्ति को भरण पोषण का बकाया चुकाने के लिए उसकी पैतृक संपत्ति बेचने का निर्देश दिया।
आपको बता दें कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 142 अपने अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करने और उसके समक्ष लंबित किसी भी मामले में पूर्ण न्याय करने हेतु आदेश पारित करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय की विवेकाधीन शक्तियों से संबंधित है, इसलिए कथन एक सही है। यह अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय को असाधारण मामलों में न्याय देने की अनुमति देता है, जहां मौजूदा कानून या प्रावधान लागू नहीं होते हैं। इसका उपयोग राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद भूमि विवाद मामले में किया गया था, जहां केंद्र सरकार द्वारा गठित एक ट्रस्ट को विवाद भूमि सौंपने में इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। चलिए अगला प्रश्न। हाल ही में खबरों में रही जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या फिर उत्तर प्रदेश? तो आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। हाल ही में भारत सरकार ने जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम यानी P M K S Y A I B P के तहत शामिल करने की मंजूरी दी है। जमरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है। इसके तहत रामगंगा नदी की सहायक नदी गोला पर एक बांध के निर्माण की परिकल्पना की गई है। इस परियोजना से उत्तराखंड के अलावा पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश को भी लाभ मिलेगा। ये P M K S Y A I B P सूची में शामिल होने वाली सातवीं परियोजना है। तो इस तरह विकल्प सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Montreux Convention के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह डार्डनेल्स जलडमरू मध्य और बोस्पोरस जलडमरू मध्य से संबंधित एक समझौता है। कथन दो, ये तुर्की को युद्ध की स्थिति में नौसैनिक युद्धपोतों के पारगमन को विनियमित करने का अधिकार देता है। और कथन तीन, ये तुर्की जलडमरू मध्य से युद्ध के जहाजों के गुजरने पर पूर्ण प्रतिबंध लगाता है। आपको बताना है कि इनमें से कितने कथन सही हैं। केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो आंसर है ऑप्शन बी केवल दो। हाल ही में तुर्की के राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय ने घोषणा की कि वो Montreux Convention के ढांचे के भीतर काला सागर की सीमा से बाहर के युद्धपोतों के आवागमन पर प्रतिबंध लगाएगा। Montreux Convention डार्डनेल्स स्ट्रेट और बोस्पोरस स्ट्रेट के संबंध में एक समझौता है, इसलिए कथन एक सही है। इन दोनों स्ट्रेट को तुर्की जलडमरू मध्य या काला सागर जलडमरू मध्य के रूप में भी जाना जाता है। तुर्की जलडमरू मध्य भूमध्य सागर और काला सागर के बीच एकमात्र समुद्री मार्ग है। ये समझौता तुर्की को युद्ध की स्थिति में नौसैनिक युद्धपोतों के पारगमन को विनियमित करने का अधिकार देता है, इसलिए कथन दो सही है। व्यापारिक जहाजों को तुर्की जलडमरू मध्य से गुजरने की स्वतंत्रता प्राप्त है, जबकि युद्ध के जहाजों के मार्ग पर कुछ प्रतिबंध है जो इस बात पर निर्भर करते हैं कि जहाज काला सागर तटीय राज्यों से संबंधित हैं या नहीं, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार विकल्प भी सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न। Umeed Yojana के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ये केंद्र प्रायोजित योजना है और कथन दो, इसे जम्मू कश्मीर राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन सोसाइटी द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो उत्तर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में जम्मू कश्मीर के बडगाम में एक स्वयं सहायता समूह यानी एसएचजी द्वारा Umeed Yojana के तहत एक फूल नर्सरी शुरू की गई।
आपको बता दें कि उम्मीद जम्मू कश्मीर ग्रामीण आजीविका मिशन यानी जे के आर एल एम के तहत एक केंद्र प्रायोजित योजना है, इसलिए कथन एक सही है। इसका मुख्य उद्देश्य पूरे जम्मू कश्मीर में ग्रामीण गरीबों की मदद करना है। ये योजना महिला उद्यमियों को अपने उत्पादों के प्रदर्शन और विपणन में मदद करती है। इसे जम्मू कश्मीर राज्य ग्रामीण आजीविका सोसाइटी द्वारा कार्यान्वित किया जाता है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के बांध सुरक्षा अधिनियम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ये भारत में बांधों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय बांध सुरक्षा प्राधिकरण यानी एनडीएसए और राज्य बांध सुरक्षा संगठनों की स्थापना करता है। और दूसरा कथन, इसका उद्देश्य संभावित विफलताओं को रोकने के लिए बांधों की निगरानी, निरीक्षण और रखरखाव के लिए कानूनी ढांचा प्रदान करना है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में छपे एक लेख में इस बात पर जोर दिया गया कि भारत को बांध सुरक्षा अधिनियम पर फिर से विचार करने की जरूरत है। 2019 में अधिनियमित भारत का बांध सुरक्षा अधिनियम देश भर में बांधों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से एक महत्वपूर्ण कानून है। इसका उद्देश्य आपदाओं को रोकने हेतु बांधों की निगरानी, निरीक्षण, संचालन और रखरखाव के लिए कानूनी और संस्थागत ढांचा प्रदान करना है, इसलिए कथन दो भी सही है। ये अधिनियम राष्ट्रीय बांध सुरक्षा प्राधिकरण यानी एनडीएसए की स्थापना करता है, जो भारत में निर्दिष्ट बांधों के संचालन और रखरखाव के समग्र पर्यवेक्षण और नियंत्रण के लिए जिम्मेदार एक केंद्रीय नियामक प्राधिकरण है, इसलिए कथन एक सही है। इस अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने में एनडीएसए की सहायता के लिए प्रत्येक राज्य को एक राज्य बांध सुरक्षा संगठन स्थापित करना आवश्यक है। ये समय समय पर सुरक्षा निरीक्षण, व्यापक सुरक्षा मूल्यांकन और उच्च खतरे वाले बांधों के लिए एक आपातकालीन कार्य योजना तैयार करने को अनिवार्य करता है, इसलिए विकल्प सी सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत की आंतरिक खुफिया एजेंसी Intelligence Bureau से संबंधित है? पी के मोहंती समिति, राजेश पंत विशेषज्ञ समिति, हिम्मत सिंह जी समिति या फिर केवी कामत समिति। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, हिम्मत सिंह जी समिति। हाल ही में दिल्ली उच्च न्यायालय ने कहा कि Intelligence Bureau यानी आईबी को धारा 24 के आधार पर सूचना का अधिकार अधिनियम की कठोरता से छूट दी गई है। गौरतलब है कि Intelligence Bureau भारत की एक आंतरिक खुफिया एजेंसी है। इसका उपयोग भारत के भीतर से खुफिया जानकारी इकट्ठा करने और काउंटर इंटेलिजेंस एवं आतंकवाद विरोधी कार्यों को अंजाम देने के लिए किया जाता है। ये गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में आती है। घरेलू खुफिया कर्तव्यों के अलावा हिम्मत सिंह जी समिति की सिफारिशों के बाद आईबी को विशेष रूप से सीमावर्ती क्षेत्रों में खुफिया जानकारी एकत्र करने का काम सौंपा गया। आपको बता दें कि हिम्मत सिंह जी समिति को उत्तर और उत्तर पूर्व सीमा समिति के रूप में भी जाना जाता है, इसलिए विकल्प सी सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। Caldera के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इसका निर्माण ज्वालामुखी के अंदर की ओर ढहने से होता है। और कथन दो, ये अपने प्रत्येक पक्ष पर सदैव एक समान रहता है।
आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो आंसर होगा ऑप्शन ए केवल एक। हाल ही में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के वैज्ञानिकों द्वारा लॉन्ग वैली Caldera में पिछले कुछ वर्षों में आए 2000 से ज्यादा भूकंपों की पहचान की गई है। आपको बता दें कि Caldera एक अवसाद है जो एक ज्वालामुखी के विस्फोटक विस्फोट में उसके मैग्मा कक्ष की अधिकांश सामग्री को छोड़ने के बाद बनता है। इनका निर्माण ज्वालामुखी के अंदर की ओर ढहने से होता है, इसलिए कथन एक सही है। Caldera के किनारों के कुछ हिस्से गायब हो सकते हैं क्योंकि भूमि असमान रूप से ढहती है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार विकल्प ए सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी समाचारों में रहने वाली पेट्रियट वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली किसके द्वारा विकसित की गई है? Raytheon missiles and defence, Lockheed Martin corporation, Israel aerospace industries limited या फिर मेडोर इंटेलिजेंस। तो जवाब है option A Raytheon missiles and defence. हाल ही में अमेरिकी रक्षा विभाग ने कहा कि वो मध्य पूर्व में अतिरिक्त पैट्रियट वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली बटालियन तैनात करेगा। आपको बता दें कि पैट्रियट सतह से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल प्रणाली है। ये सामरिक बैलिस्टिक मिसाइलों, क्रूज मिसाइलों और उन्नत विमानों का मुकाबला करने के लिए सतह से हवा में मार करने में सक्षम है। ये एक उन्नत हवाई इंटरसेप्टर मिसाइल और उच्च प्रदर्शन वाले रडार सिस्टम का उपयोग करती है। इसे अमेरिकी बहुराष्ट्रीय एरोस्पेस और रक्षा समूह रेथियॉन मिसाइल्स एंड डिफेंस द्वारा विकसित किया गया है। वर्तमान में यह प्रणाली अमेरिका और उसके सहयोगी देशों में कार्यरत है, इसलिए विकल्प ए सही है। चलिए अब नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। वैश्विक सौर स्टॉक टेक रिपोर्ट किस संगठन या निकाय से संबंधित है? ऑप्शन है ए संयुक्त राष्ट्र, बी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, सी अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी या फिर डी विश्व बैंक। तो सवाल के जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।